तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बड़ा न्यू गलत सीन से भरे पड़े pubg the mobile game play video में। और यार इस मैच में तुम्हारा भाई स्मोक में कुछ ज़्यादा ही तगड़ा ADJUST कर देगा। और इस वीडियो में बात करेंगे कि यार आखिर कैसे, राज क्या है स्मोक में ADJUST करने का। खैर वो सारे गलत सीन थोड़ा आगे जाके होंगे, फ़िलहाल यहाँ मिल्टा पावर उतरे हैं। अब मैं यहाँ मिल्टा पावर क्यों उतरा? क्योंकि यार मजबूरी थी। प्लेन में मुझे कुछ ढंग की जगह दिखाई नहीं दी और यार यहाँ पे काफ़ी सारे बंदे कूद गए थे। तो हाँ मैं भी यहीं पे छलांग लगा देता हूँ। और यहाँ पे इस पत्थर दिल इंसान को देख रहे हो, इसका टीममेट बगल में नॉक पड़ा है और वो बंदा लूटे जा रहा है पेटियाँ।
मेरे पे रश कर रहा है।
और यार इस जगह की यही खास बात है, अगर किल मिलती है तो बहुत ज़्यादा मिल जाती है। यहीं इस बिल्डिंग से मैं बाहर निकला तक नहीं हूँ और सात किल ऐसे ही हो गए हैं, मज़ा ही आ गया बिल्कुल। खैर इसके बाद अब हम लिपोवका जाने वाले हैं और वहाँ पे भी पूरी की पूरी टीम बैठी होगी और बहुत ही जल्द स्मोक में भी ADJUST होगा। लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं एक ऐसे ऐप की जिसकी मदद से आप दिमाग से पैसे कमा सकते हो। तो यार इस ऐप या फिर वेबसाइट का नाम है वन एक्सबेट, जिसकी मदद से आप कई सारे गेम्स जैसे कि क्रिकेट, फुटबॉल, वॉलीबॉल, बास्केटबॉल और ई स्पोर्ट्स पर बेट बूट लगा सकते हो। साथ ही साथ इसमें आपको आपके पहले डिपॉजिट में मिलता है सात हजार रुपये तक का बोनस अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हो जो कि कमेंट सेक्शन में दिया गया होगा। तो हाँ यार देखो कौन सी टीम सबसे तगड़ा खेलती है, दिमाग से काम लो और दिमाग से पैसे कमाओ। इसके लिंक कमेंट सेक्शन में होगी बिल्कुल टॉप में। अब ये लिपोवका जैसी जगहों में मैं बहुत कम आता हूँ, साल में एक दो बार। और यार जब भी आता हूँ अजीब से सीन होते हैं, कोई गाड़ी उठा रहा है, कोई ओपन में खड़ा है और अभी एक आध बंदे कैंप कर रहे होते हैं वेयरहाउस के अंदर। इसको ही देख लो, मतलब हर एक बंदा हर एक जगह पर है।
रेड पे आ जा।
वो लायन तो अरे इधर ही है दो।
अब मैं यहाँ के दो बंदों की पेटी तो बना जाता हूँ, लेकिन सामने जो बग्गी से उतरा था यार वो बंदा बच जाता है। अब करना क्या था, ये लोग सामने कंटेनरों में बैठे पड़े हैं और पीक लेने का नाम ले नहीं रहे हैं, तो हाँ इनको बेवकूफ़ बनाना पड़ेगा। हमारे भाई गोली चलाने का नाटक करेंगे और ये लोग हमारे भाई को पेलने सामने आ जाते हैं।
ये रहा मेरे सामने।
और यहाँ लिपोव का आना भी फायदेमंद रह जाता है। चार किल और मिल गई, कहाँ दिक्कत आ रही है। खैर इसी के साथ लिपोव का भी खाली हो चुका है, मिल्टा पावर भी खाली हो चुका है। अब बारी थी मिल्टा जाने की, लेकिन यार न जाने किस वजह से मैं जाता नहीं उधर को। हम लोग सीधा निकल लेते हैं मिलिट्री वाले ब्रिज पे, और यार यहाँ पे जो ही फाइट होगी मजा ही आ जाएगा। पहले ब्रिज ब्लॉक हुआ होता है, उसके ऊपर से गाड़ियां भी आ जाती हैं, तो हाँ सीन बहुत इंटेंस होने वाले हैं। और यहीं पे तुम्हारा भाई स्मोक में तगड़ा वाला ADJUST करेगा। खैर यहाँ से हम जा रहे होते हैं, हमको एक बंदा ब्रिज पे भगते हुए दिखाई देता है
क्या क्या
जी भाई।
और यहाँ पे मेरे सस्ते स्प्रे की बहुत ज्यादा बेइज्जती होती है।
वो ट्रक के पीछे बंदा।
लेकिन यार टेंशन मत लो, ये जो छी भाई बोल के बेइज्जती की गई है ना, यही भाई आगे तगड़ा ADJUST कर देगा। अब हाँ वो तुक्के में हो जाता है, लेकिन मजा बहुत आएगा। अब सामने एक बंदा ट्रक के पीछे बैठा है और मैं एम टू फोड़ लेता हूं इससे पहले।
ये क्या साउंड है यार?
अब आठ एक्स तो था नहीं, चार एक्स चलाना पड़ता है। क्या करे यार, मजबूरी में गधों को भी आप बुलाना पड़ता है। खैर यहाँ पे मैं अपने टीममेट लोग को बोलता हूँ कि यार आ जाओ यार, आप लोग गाड़ी में बैठो, चलो आगे चलते हैं, आगे जाके देखते हैं कि सीन क्या चल रहा है। लेकिन उतने में ही हमारे ठीक पीछे से एक गाड़ी आ पहुंचती है।
गाड़ी पीछे से पीछे से गाड़ी।
अब गाड़ी गई है बहुत ज़्यादा तेजी से, और यार जिस हिसाब से यहाँ पे बंदे खड़े थे, मेरे को लग रहा है सामने ब्रिज ब्लॉक पक्का पक्का हो रखा होगा, लेकिन न जाने क्यों वो लोग इन गाड़ी वालों को नहीं पेलते।
अब आगे की ओर गोलियाँ तो दबा के चली, लेकिन यार कोई नॉक होते हुए दिखा नहीं मेरे को। खैर, इस टीम के मैं दो बंदों की तो पकड़ के पेटी बना चुका हूँ, लेकिन अभी भी दो बंदे ज़िंदा हैं और उन दोनों के दोनों ने सामने पे ब्रिज कैंप कर रखा है। अब एक बंदा तो उस वो ट्रक के अंदर बैठा होता है, उसके बारे में तो हमें पता चल जाता है। तो हम लोग क्या करते हैं, स्मोक बनाते हैं और आगे रस करने चल देते हैं। और हाँ, इन्हीं स्मोक के बीचों बीच से तुम्हारा भाई एक खतरनाक सा स्मोक मैचेस करेगा।
मुझे लग रहा है।
ये क्या हुआ? हाँ मैसेज कर दिया यार उसने।
और यार इस वाले स्मोक मैचेस के लिए एक लाइक तो बनता ही बनता है यार, बिल्कुल ठोक ही दो लाइक के बटन को, नीला टैप कर दो आज बिल्कुल।
अबे उसी ने मारा होगा ऊपर वाले।
और कैंप करने में कितना ज्यादा दिमाग लगाया जा रहा है। एक बंदा वहाँ ट्रक के अंदर है और एक हवा में चढ़ रखा है।
इजी इजी सिस्टम नहीं है बंदे काम कर भाई कहाँ से मारता है?
और इसी के साथ ये वाली टीम जो ब्रिज कैंप करके बैठी थी, ये चारों बंदे ठिल जाते हैं आखिरकार। लेकिन यार अभी भी वो टीम बाकी है जो गाड़ी लेके वहाँ गई थी। और दिक्कत मतलब यार राज बताएँगे स्मोक मैचेस का, लेकिन जरा इन गाड़ी वालों को तो पेल लूँ, नहीं तो यार मैं राज बता रहा हूँ और ये लोग मेरे को पेल देंगे। खैर ये लोग सामने वाले रिच पे रुके हैं और मेरे पे अभी तक चार एक्स पड़ा है, तो हाँ इसी से मैं किसी को नॉक करने की कोशिश कर रहा हूँ बस। और न जाने क्यों और कैसे चार एक से बंदे ठिला जाता हूँ मैं। अब एक बंदा मैंने नॉक कर लिया है, लेकिन मेरे टीममेट लोगों को पता ही नहीं है कुछ कि बंदे हैं किधर। तो हाँ यहाँ पे हमारे भाई बिल्कुल रोड के बीचों बीच गाड़ी रोक देंगे और हम ठिलते ठिलते बचते हैं।
कहाँ तूने यार मुझे नहीं पता कहाँ है।
Enemies ahead!
अरे मैं स्मोक अभी देख रहा हूँ।
आ गया राइट से आ गया। दो बंदे। पीछे रहे दो हैं दो हैं।
मेरे ऊपर से एक आ रहा है।
अब यहाँ पे हम लोगों को जिंदा बचना नहीं चाहिए था यार, ये लोग ऊपर थे, आराम से पेटी बना सकते थे, लेकिन मेरे ख्याल से ये लोग थोड़ा पीछे रह जाते हैं और रिवाइव वगैरह कर रहे होंगे, इसलिए हम बच जाते हैं। नहीं तो यार ऐसे बीच रोड पे गाड़ी रोकते हो तो पेटी लगभग 100% बन जाती है। खैर अब बात करते हैं स्मोक में ADJUST की। अब देखो स्मोक में ADJUST करने के लिए आपको दो तीन चीजें चाहिए। पहला, एम असिस्ट आपका ऑन होना चाहिए, मेरे ख्याल से हर कोई ऑन ही रखता है। दूसरा ये चीज कि आपको चिंता नहीं होनी चाहिए कि भैया एमओ खत्म हो जाएगी, बिल्कुल बेधड़क गोली चलानी चाहिए। और तीसरी चीज चाहिए कि आपको बंदे की लोकेशन थोड़ी सी पता होनी चाहिए, या तो आपने बंदे को देखा होना चाहिए या तो आपको पता होना चाहिए कि कहां से गोलियां आ रही हैं। बस वहां पे स्कोप खोलो और गोलियां चलाते रहो और रिकॉइल को कंट्रोल करते रहो धीरे धीरे। बस उसके बाद आपका एम असिस्ट सारा काम कर देगा। और देखो यार स्मोक में जस्ट 10 में से 4 बार हो ही जाता है। अब ज़्यादातर लोग क्या करते हैं यार, स्मोक है बोलते हैं और गोली चलाते नहीं। अब गोली नहीं चलाओगे तो यार ADJUST कैसे होगा। तो हाँ यार बस कोशिश करने की देरी है, ADJUST आप खुद ब खुद कर दोगे। और यार तैयार हो जाओ क्योंकि तुम्हारा भाई यहाँ पे 9 सेकंड में 4 बंदे पेलने वाला है।
तो तो तो, तो गाड़ी तो मार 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 मार। बंदा आ रहा है।
और इसी के साथ फ्री फंड की 4 किल और मिल जाती है। दिक्कत किधर आ रही है यार, ये मैच बहुत ज़्यादा तगड़ा गया और आखिरी बंदे को देखोगे तो मज़ा ही आ जाएगा। आखिरी बंदे के साथ हम गलत ही सीन कर देते हैं। खैर होने वाला यार, आखिरी बंदा मिलने वाला है। अब बस गेम में एक ही चीज़ की कमी है, वो है नेड से बंदे पेलने की, जो कि यार कई सालों में एक आध बार ही कर पाता हूं मैं, लेकिन इस मैच में पूरी squad उड़ा देंगे।
हीरो को देख।
अब इस बाइक वाले बंदे की हेल्थ बहुत ज़्यादा कम कर चुका हूं, लेकिन ये बंदा न जाने कहां गाड़ी घुमाता है और गायब हो जाता है। हाँ बिल्कुल यहीं पे था अभी और यहीं पे अभी गायब हो चुका होता है।
क्या?
हीरा मिल गया।
ऊपर
अबे यार ये कितनी गंदी किस्मत है घूम फिर के हमारे मुंह के सामने आ गया है।
लेकिन भाई एक छोटी सी गलती कर बैठते हैं। ये बंदा असल में लेफ्ट चला गया था, उसके बाद न जाने क्यों ये दोबारा से रोड में आता है। और यार पहली बार भाई बच गए थे, इस बार पकड़े गए और पेटी बन गई। और यार वो 3 पहियों वाली गाड़ी में हमेशा लगभग आपकी पेटी ही बनती है। अब यहाँ पे बाइक होती तो शायद वो बंदा इतने तेज भगाता कि बच के निकल लेता। खैर उसकी अब पेटी बन चुकी है और बस गिने चुने बंदे बाकी हैं और मैं पूरी जान लगा रहा हूँ कि 30 किल हो जाए जिंदगी में। अब यहाँ पे मेरे को किसी की बैरल चलाने की आवाज़ आई थी, लेकिन वो बंदा यहाँ पे दिखता नहीं है, यानी कि कोई चलती गाड़ी से चला के गया और सामने है वो गाड़ी।
इस अब नहीं नहीं नहीं।
अरे अरे। भाई क्या करना है? ऊपर ले रहा हूँ ऊपर ले रहा हूँ।
ऊपर रोक लो ऊपर रोक लो।
अब सबसे पहली चीज जो करनी है वो है किल की चोरी। एक बंदा इनका गिर के नॉक हुआ है। अब गाड़ी इन्होंने फोड़ दी है, इनको लग रहा है कि ये गाड़ी के पीछे बिल्कुल सुरक्षित हैं, लेकिन उतने में ही अब मेरा दिमाग तो काम नहीं करता, लेकिन हाँ हमारे भाई बोलते हैं भाई तू नेट करके देख, क्या पता गलती से कुछ हो जाए, और देखो क्या हुआ।
नेट नूट कर दे यहाँ से। नेट नूट करते रहे तू बस। ये ले। सात नेट गिराया हूँ सात नेट। रेड जोन बना दे बेटा एक पूरा।
देख ले वहाँ तक जा रहा है। बहुत दूर जा रहा है। कूदियो मत यार।
फेंक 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 फेंकते रहे फेंकते रहे।
वो
दो गए दो गए। ओ नेट में ओ
ओ स्पॉट भाई। हाँ।
न, हाँ तीनों गए। ओ ओ नेट वाली squad वाइप
लो।
और ये ओ आ जो आवाज है उसके पीछे हैरानी देख रहे हो, किसी को विश्वास भी नहीं हुआ कि भैया पूरी टीम में पेल गया, लगभग पूरी टीम। अब तीन नेट मैंने करे, एक नेट न जाने कहाँ पीछे जाता है, दूसरा नेट पता भी नहीं कहाँ गया, लेकिन तीसरा नेट दो बंदों को ले जाता है। और यार उसके बाद एक जलती बोतल में आग फेंकता हूँ और काम वहीं पे खत्म हो जाता है। खैर अब बस एक आखिरी बंदा बाकी है और यार वो बंदा बहुत बुरा फंस जाता है। उस भाई की इतनी ज़्यादा फट जाती है कि वो मीटअप करने आ जाते हैं। वो हम लोगों को जानते नहीं हैं, लेकिन यार मीटअप करने की कोशिश करते हैं ताकि उनकी पेटी बुरी तरह ना बने।
मैं ऊपर लेटता हूँ यार कि तू लेट रहा है।
और अब क्योंकि आखिरी बंदा बाकी है तो क्यों ना मस्ती मजाक कर लिया जाए। ये BMDR हमारे भाई ने मंगा चुकी है और भाई अब इसके ऊपर लेटना चाह रहे हैं, तो मैं बोलता हूँ क्यों ना ड्रॉप पे चढ़ के ऊपर लेटा जाए। और जाते जाते हमें बंदा भी दिख जाता है।
ओ मुझे दिख गया शायद। ये ये रहा ना आखिरी बंदा है ना ये।
Enemies ahead!
वो देख वहाँ। कूद रहा है।
अब आखिरी बंदा न जाने कब से तो लेटा हुआ था, लेकिन जैसे वो देखता है कि यार हम ये BMDR के साथ बदतमीजियां कर रहे हैं तो वो उठ जाता है। इस भाई को समझ आ चुका है कि ये एक आखिरी बंदा बाकी है और हम पे BMDR भी पड़ी है, तो हाँ भाई का जीतना लगभग लगभग बहुत ज्यादा मुश्किल हो गया था। तो भाई टीम अप करने की सोचते हैं। अब यार पहले हम पूछते हैं कि क्या चल रहा है, और मेरे टीममेट की बातें सुनो, बिल्कुल बेशर्मों वाली बातें।
हेलो भाई।
सुनो सुनो सुनो।
हाँ भाई बोलो।
तुम हमारे कैदी हो तुम हमारे कैदी हो ठीक है?
हाँ ठीक है भाई ठीक है।
जो जो हम बोलेंगे तुम्हें करना पड़ेगा।
ठीक है बोल रहा है लोल।
जो हम बोलेंगे वो तुम्हें करना पड़ेगा।
अरे यार। अरे यार तुम तीन हो मैं अकेला हूँ।
पहले नंगे
अच्छा अच्छा है।
एक काम करो पहले नंगे हो जाओ। नहीं नहीं पहले नंगे हो जाओ कपड़े उतारो।
ये तो गलत ये तो गलत है मार दो।
और इस बंदे की मैं बहुत ज़्यादा इज्जत करता हूँ यार, जान जाए लेकिन कपड़े न जाएं, बहुत ही खतरनाक। अब हमारे भाई यहाँ पे बदतमीजी करके बोलते कि भैया तुम कपड़े फेंक दो, तुम हमारे पता नहीं कैदी हो, अपना ही सीन चल रहा है भाई। मैं तो पूछ रहा हूँ कि क्यों तुम मीटअप कर रहे हो, और वो बंदा बोलता है कि तुम तीन हो मैं अकेला हूँ। और हमारे भाई यहाँ पे अपना शैतानी दिमाग लगाते हैं। खैर इन भाई ने कपड़े फेंकने से तो मना कर दिया है, और अब हम भाई से पूछते कि भाई यार किल कितने आप पे हैं, और भाई पे सिर्फ और सिर्फ एक किल पड़ी होती है। कसम से यार दिल टूट सा गया ये बात सुन के।
तो कोई बात नहीं है तो वैसे ही मरना ही था ऐसे मार लो कोई बात।
कितने किले तुम्हारे? तुम्हारे कितने किले?
एक एक है भाई एक।
अरे ट्राई तो करते। एक काम करो इसकी
कहाँ
एक ही है यार कहाँ?
पेटी बना दो ये ये लाल हेलमेट वाले की पेटी बना दो।
कहाँ उतरे थे तुम? कहाँ उतरे थे तुम? कहाँ उतरे थे तुम?
मैं
नहीं रुको रुको रुको। कहाँ उतरे थे तुम?
रजौक में रज, रजौक में उतरा था रजौक में।
लो आ जाओ। मुझे मार दो मुझे मारो। लो पहले मुझे मुझे मारो लो लो। लो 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 रुको रुको रुको। ये लो ये लो मुझे मार दो। मुझे मार दो मुझे।
लाल हेलमेट लाल हेलमेट वाले को मार दो।
किल बढ़ा लो। मार दो मार दो। पूरा मार दो।
एक और किल चाहिए एक और हाँ मुझे भी मार दो एक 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 हाँ मार दो।
मार दो भाई
एक काम करो।
<laughs>
और यार दबा दब बंदा पहन चला देता है, दोनों टीममेट की पेटी बना दी।
चलो ठीक है ब्रो। अच्छा लगा तुमसे मिलके।
लॉल। भाई।
अब मैंने सोचा था यार दोनों के दोनों भाई यहाँ आग में घुस जाएंगे, लेकिन हमारे भाई जलने के बाद भगने लगते हैं और चिकन चुकन हो जाता है। सही यार, मतलब एक किल से ज़्यादा तीन किल होती है, कम से कम केडी तो बढ़ेगी भाई की। खैर आज के वीडियो में इतना यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते इस बंदे के लिए, ये सारे गलत सीन के लिए और इस स्मोक में ADJUST के लिए एक लाइक ठोकना मत भूलना। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो करो सब्सक्राइब और भी ऐसे गलत सीन वाले गेम प्ले और सस्ती कमेंट्री के लिए। और यार जाते जाते एक एक्स बैट चेकआउट करना मत भूलना, उसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में। दिमाग से पैसे कमाओ। और यार स्मोक में ADJUST करना बहुत आसान है, बस ट्राई करके देखो। आपको पता होना चाहिए कि बंदा किधर है और वहां पे गोली चला दो रिकॉइल कंट्रोल करते हुए। एम असिस्ट आपका काम आएगा और ज़्यादातर टाइम बंदे ढिली जाते हैं और स्मोक में ADJUST हो ही जाता है। तो आज की वीडियो में इतना यार, कल मिलते हैं, बाय बाय।